स्टेरॉइड से आज तक तो ल्यूपस ठीक नहीं हुआ किसी का। तो आप जो ट्रीटमेंट ले रहे हो वो ट्रीटमेंट तो है नहीं, वो मैनेजमेंट है थोड़ा। बॉडी के को के इम्यून सिस्टम को क्रैश करके आप बॉडी को ठीक तो नहीं कर सकते, मगर क्या करें, कोई और उपाय तो नहीं है। तो आपको थोड़ा मैं समझा रहा हूं, देखिए कितना भी समझ जाएंगे आप ठीक नहीं होंगे, ये भी गारंटी ले लीजिए। सारा गूगल दिमाग में भर लो फिर भी ठीक नहीं होगा। थोड़ा शरीर पे सही तरीके से काम करेंगे ठीक हो जाएगा। आपका बॉडी इस इसलिए डिजाइन हुआ है कि वो अपने आप को ठीक कर सके, हेल्दी रह सके। ऐसा ही पचास साल पहले, सौ साल पहले हमारे पूर्वज बिना किसी प्रॉब्लम के काफी लंबी उम्र जीते थे। अब ऑटो इम्यून डिसऑर्डर क्यों हो रहा है, ऑटो इम्यून सिंड्रोम है क्या? ठीक है, तो शरीर के साथ में आप जब भी कोई अनवांटेड काम करेंगे, जब भी शरीर खतरे में आएगा तो अपनी इम्यून सिस्टम को ऊंचा उठाएगा, मेटाबॉलिज्म को नीचे करेगा। तो मेटाबॉलिज्म और इम्यूनिटी जो है आपके बॉडी की, ये इनवर्स रिलेशन है इसका। एक बढ़ेगा तो दूसरा कम, दूसरा बढ़ेगा तो एक कम। जिनका भी इम्यून सिस्टम हाइटन अप होता है उनका तो मेटाबॉलिज्म वैसे ही डाउन है। मेटाबॉलिज्म को बिना बढ़ाए आपने इम्यूनिटी भी स्टेरॉइड खा के क्रैश कर दी, अब कोई नहीं बचा सकता। अब आपका body stage by stage crash और क्रैश और क्रैश करता जाएगा। तो पहला फैक्टर, आपके शरीर का मेटाबॉलिज्म बढ़ाना बहुत जरूरी है, चाहे आप स्टेरॉइड ले रहे हैं चाहे नहीं ले रहे। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर में इम्यूनिटी बार बार ऊपर जा रही है, खतरा बार बार ऊपर है। और ये ऐसी सिचुएशन लेके क्यों आए हम? आपको मालूम है आपका बॉडी केमिकल्स के लिए डिजाइन नहीं हुआ था? क्या आपको मालूम है इस बात का? क्या आपको मालूम है पेड़ पे आपकी दवाइयां नहीं लगती, अल्ट्रॉक्सिन और थायरोक्सिन ये सब नहीं लगता? ये मालूम है कि नहीं मालूम? पहले तो ये बताओ, कोई तो बोल। <laughs> आपकी दवाइयां पेड़ पे नहीं लगती है ना, यानी आपका शरीर जो है वो केमिकल दवाइयों के लिए डिजाइन नहीं हुआ था। तो जब कोई अनवांटेड चीज शरीर में डालेंगे तो उसको डर लगेगा कि नहीं लगेगा, ये बताओ। आपके घर में कोई अनजान इंसान घुसा है तो आपको डर लगेगा? तो इस शरीर में अनवांटेड चीज कुछ घुस जाए तो आपके शरीर को डर लगेगा। तो डर जब शरीर को लगता है, जब आप डरते हैं तो आप खाना बनाते हैं या फिर किचन बंद करके बैठते हैं कि भाई ये जो खतरा है इसको पहले ठीक करें? तो किचन बंद हो जाता है जब आपके घर में खतरा आता है या इमरजेंसी आती है। तो आपके शरीर में भी जब इमरजेंसी आती है तो आपका metabolism down, kitchen down, immunity up, army ऊपर जा रही है, आर्मी काम करना शुरू कर रही है, प्रेसिडेंट काम करेगा, प्राइम मिनिस्टर डाउन।
जब लड़ाई होगी तो होगा कि नहीं होगा? और आपको बचपन से कितने वैक्सीनेशन दिए गए हैं, कितनी इम्यूनाइजेशन हुई है? सब केमिकल था। दो किलो के बच्चे को कितने केमिकल बॉम्बिंग करते हैं उसका। हर घर में एक फर्स्ट एड बॉक्स रखा होगा, पैरासिटामोल, पेन किलर्स, उल्टी की दवाई, दस्त की दवाई, चक्कर की दवाई सबके घर में पड़ी हुई है कि नहीं? तो आपने अपने शरीर को बॉम्बिंग करने को अच्छा बोल, साइंस बोलते हैं, अपने शरीर को गोली मारने को साइंस बोलते हैं। तो आपका इम्यूनिटी अगर बढ़ा रहता है, जब गोली खाते हो तो आपका इम्यूनिटी शूट अप करता है। फिर दोपहर में एक गोली और खा लिया, फिर शूट अप कर लिया, शाम को दो गोली और खा लिया। ये आपने बचपन से कभी ना कभी साल में तीन बार, चार बार, पांच बार, हर महीने की आदत डाली ही हुई है। ऐसे में ऑटो इम्यून डिसऑर्डर दुनिया में बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, आप रोक नहीं सकते। तो डेटा उठा के आप देख लो, आप डेटा उठा के देख लो, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बढ़ रहे हैं दुनिया में। अब इम्यूनिटी भी क्रैश कर दो स्टेरॉइड खा के तो खत्म हो गया, वो तो शरीर वेजिटेटिव हो गया, उसके जीने का कोई मतलब ही नहीं है। आपका फूड क्या है? Inorganic, process, genetically modified, hybrid. आपका शरीर उस फूड के लिए डिजाइन नहीं हुआ था, तो इम्यूनिटी बढ़ेगी आपके शरीर की, ठीक से वो उसको यूज नहीं करेगा, इसे मेटाबॉलिक डिसऑर्डर कहते हैं। आपका एनवायरनमेंट आपने सौ साल में बदल दिया, हाँ या ना? एनवायरनमेंट में जो इंग्रेडिएंट्स हैं, जो मॉलिक्यूल्स हैं, वो आपने बदल दिए। आपका शरीर इस एनवायरनमेंट के लिए डिजाइन नहीं हुआ था। इस एनवायरनमेंट में सांस लेने से भी उसको खतरा महसूस होता। अब मुझे बताइए, आप ऑटो इम्यून डिसऑर्डर कैसे ठीक करोगे? आप ऑटो इम्यून डिसऑर्डर कैसे ठीक करो? एक ही तरीका है, और जितने भी लोग यहां बचे हैं ना, अपना दिमाग खोलें, आंखें खोलें, अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करें। आप लोग समझदार लोग हैं। एक ही तरीका है, अपने बॉडी का टॉलरेंस लेवल बढ़ा लीजिए, और कोई तरीका नहीं है। तो जो स्टेरॉइड खा रहे हैं उनको स्टेरॉइड छूट जाएंगे। अगर देखो एक थ्रेशोल्ड तक बॉडी रिकवर कर जाती है, अगर आपने बिल्कुल ही बर्बाद कर दिया तो बॉडी कहेगी ठीक है दुकान बंद करते हैं, दूसरी दुकान खोलेंगे।
है कि नहीं है? तो ज़्यादातर लोग, 99% लोग जो हैं रिकवर कर सकते हैं। वो पहले अपना मेटाबॉलिज्म बढ़ाएं, टॉलरेंस बढ़ाएं, दोनों ही Kumbhak से बढ़ते हैं। तो आपको क्या देखने को मिलेगा, स्टेरॉइड की डोजेज कम होनी शुरू हो जाएगी, आपके सिम्टम कम होने शुरू हो जाएंगे। एक टाइम आने के बाद में आप वो पूरा ख़त्म कर सकते हैं। 1% ऐसे भी केस होंगे जहाँ पे कि इतना ख़राब कर दिया शरीर को कि शरीर कहेगा आप तो बंद करते हैं, है ना। तो केवल वो लोग जो हैं जिनका शरीर बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है, उन लोगों के लिए थोड़ा अब कुछ भी नहीं है, मगर वो भी अगर थोड़ा Kumbhak करेंगे ना तो उनकी एज भी बढ़ेगी। चाहे हम एक घंटा ही किसी के लाइफ बढ़ा सकें, वो बढ़ाना चाहिए। एक घंटा भी अगर किसी की लाइफ हम बढ़ा सकते हैं ना, वो बढ़ाना चाहिए। सो ये आपका शरीर ही कर पाएगा। आपके शरीर में जितनी स्ट्रेंथ होगी वो उतना जी पाएगा, वो उतना रिकवरी कर पाएगा। तो ये काम मेटाबॉलिज्म को बढ़ाना, इम्यूनिटी बढ़ी है, मेटाबॉलिज्म को बढ़ाएंगे तो इम्यूनिटी बैलेंस आउट होती है। और दूसरा पार्ट ये है कि टॉलरेंस बढ़ा दें अपने इन सब खतरों से, तो नुकसान नहीं होगा। दवाइयाँ भी जो खा रहे हैं उसका एडवर्स ड्रग रिएक्शन भी कम होगा, साइड इफेक्ट भी कम होगा। Kumbhak करना, करने का कोई ऑप्शन नहीं है, बाकी चीज़ों के ऑप्शंस हैं, इसका कोई ऑप्शन नहीं। आप जो भी करें मगर ये ज़रूर करें।